Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। ये आप लोगों की quick energy update है और हम देखेंगे आपके पर्सन की करंट फीलिंग्स और थॉट्स आपके लिए क्या हैं। ये सारे स्टार साइंस की रीडिंग होती है, ये एक short reading है और बिल्कुल टाइमलेस है। सो देखते हैं आपके पर्सन आज कैसा फील कर रहे हैं और क्या सोच रहे हैं। सो बॉटम पर हमारे पास नज़र आ गया है the Empress, King of Wands, Ten of Cups, the Hierophant, Ten of Swords. Ten ten किसी के लिए इम्पोर्टेंट हो सकता है। Ace of Swords. So ten जो है ये कंप्लीशन का नंबर भी है और इसका मतलब ये है कि एक न्यू बिगिनिंग होने वाली है, कुछ नया शुरू होने वाला है आपकी लाइफ में। टू ऑफ सोर्ड्स, वाओ, इसको मैंने दोबारा भी शफल किया और फिर आ गया हमारे पास the Empress. So we have Judgement, Four of Pentacles. I feel कि आपके पर्सन को कोई रियलाइजेशन हुई है रिसेंटली। I also feel कि आपके पर्सन ये नहीं चाहते कि आप उन्हें किसी बात पर जज करें विद दिस जजमेंट एनर्जी। सो ये दो चीज़ें बड़ी स्ट्रांगली फील हो रही हैं इस कार्ड से। ये इंसान, इनको रियलाइजेशन हो रही है और रियलाइजेशन I feel कि ये है कि मे बी ये कनेक्शन उनके लिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। मे बी वो अपने डिसीजन पर क्वेश्चन कर रहे हैं कि जो डिसीजन मैंने लिया क्या वो सही था मेरे लिए। I think मेरे लिए वो डिसीजन ठीक नहीं था। मे बी उन्होंने आपसे दूर होने का डिसीजन लिया था और अब ये इंसान बहुत ज़्यादा आप कह लो कि पछता रहे हैं कि ये डिसीजन मैंने सही नहीं लिया और शायद मुझे इस इंसान की बहुत ज़रूरत है, यानी आपकी, चाहे आप मेल हो या फीमेल, ये आपकी एनर्जी है। आ, उस वक्त ये इंसान में भी बहुत ज़्यादा प्राउड फील कर रहे थे, मे बी प्राइड थी उनकी और वो ये सोच रहे थे कि मे बी वो आपके बिना जी लेंगे और उन्हें बड़ा गरूर था कि उन्हें कोई भी मिल जाएगा। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि जब उन्हें रियलिटी ने हिट किया है, जब उन्हें वाकई में ब्रेकअप महसूस हुआ है आपके साथ, रियल ब्रेकअप, तो उन्हें ये फील हुआ है कि शायद उन्होंने गलत डिसीजन लिया था, शायद उन्होंने गलत किया था और एक अच्छा दोस्त खो रहे हैं वो या खो चुके हैं। सो अब ये इंसान बहुत दुखी हैं। शायद ये इंसान उस वक्त ये भी सोच रहे थे कि आप उनसे दूर नहीं रह पाएंगे और आप उनको चेज़ करोगे स्टिल और आप आएंगे उनके पास वापस। मे बी आपने चेज़ नहीं किया।
आप उनसे दूर रहने में कामयाब हो गए और उनकी ईगो को भी झटका लगा और उन्होंने एक्सपेक्ट किया था कि आप आएंगे वापस, चेज़ करेंगे, मुड़ के आएंगे उनके पास, लेकिन आप नहीं आए। तो ये इंसान बहुत हैरान भी हो गए और फिर उनको ये भी रियलाइजेशन हुई कि आपकी क्या वैल्यू थी उनकी ज़िंदगी में और आपकी क्या जगह थी और आप कितने इंपॉर्टेंट हैं उनके लिए। फिर ये उनको रियलाइजेशन हुई। तो अब ये इंसान आपके पास आना चाहते हैं, आपसे कम्युनिकेट करना चाहते हैं, बट I feel कि मे बी इसमें थोड़ा सा भी और टाइम लगेगा। आ, मुझे ये कम्युनिकेशन बहुत जल्दी आती हुई नज़र नहीं आ रही है, बट मुझे नज़र आ रहा है कि ये कम्युनिकेशन होगी ज़रूर। आ, ये भी हो सकता है कि आप अपनी ज़िंदगी में अब सेटल डाउन होना चाहते हैं या आप अब इनको भूलना चाहते हैं, लाइफ में मूव ऑन करना चाहते हैं, या उन्होंने मूव ऑन ऑलरेडी अपनी लाइफ में कर लिया है लेकिन उनको अब आपकी याद आना शुरू हो गई और वो आपके पास वापस आना चाहते हैं। कुछ लोगों के लिए ये भी हो सकता है। और आप में से कुछ लोग हो सकते हैं ऑलरेडी मूव ऑन कर चुके हैं और आप बस जानना चाह रहे थे उनके बारे में कि वो अब क्या सोचते हैं आपके बारे में। हो सकता है ये आपके एक्स हैं जिनके लिए आप देख रहे हैं रीडिंग, बिकॉज़ यहाँ पर हमें ये जो थ्री ऑफ सोर्ड्स नज़र आ रही है, ये ब्रेकअप है, सेपरेशन है, ये कोई पास्ट कनेक्शन हो चुका है आपका, and with the ten of swords ये बहुत ही ज़्यादा पेनफुल situation थी जिससे आप गुज़रे। सो मुझे ऐसा लगता है कि ये इंसान uh, आज आपको याद भी कर रहे हैं और आपके पास वापस भी आना चाहते हैं। ये कोई ऐसे इंसान है जिन्होंने आपको बहुत ज़्यादा तकलीफ़ दी थी और अब ये इंसान क्वेश्चन कर रहे हैं कि क्यों उन्होंने ऐसा किया, अपने आप से क्वेश्चन कर रहे हैं बेसिकली कि मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था, उससे दूर नहीं जाना चाहिए था और मुझे वो इंसान चाहिए है अपनी ज़िंदगी में। बेसिकली ये इंसान अब ये सोच रहे हैं। सो यहाँ पर एरीज़ है, टॉरस है, कैप्रिकॉर्न, वर्गो, एक्वेरियस, लीब्रा, ये स्टार साइंस हैं यहाँ पर। इसमें से कोई आपका या आपके पार्टनर का हो सकता है। सो, कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा मुझे आप ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। मैं मिलूँगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then, love you lots, bye bye.